नमस्कार इस्ट्रेंट स्वागत है आपका हमारे यूट्व चैनल में तो आज की इस फीडियो में हम करने वाले हैं फ्रैक्टिसेट 7.3 तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नमबर वन क्या दिया यहाँ पर राइट द फॉलिविंग स्टेटमेंट्स आर ओफ इन्वर्स वे और तयाम तो कोई भी काम है तो उसको करने लिए जो क्या हो में घट हो अगर लगने माला है और अगर पढ़ाओगे तो पहला वाल रहेगा वह कम हो जाएगा ठीक है जैसे मैंने आपको पिछला प्रैक्टिसेट पढ़ाया था तो उसमें आपको एक एक जामपल की तुरू समझाया था जैसे देखो यहां पर यह दिवाल है ठीक है तो समझो कि यह दिवाल को ना कि 20 वर्कर मिल करके 5 घंटे में पूरा के पूरा बना देते हैं ठीक है यह दिवाल है जिसको 20 वर्कर्स मिल करके कितने घंटे में उसको बनाते हैं 5 घंटे में मतलब 5 आवर्स में उसको क्या करते हैं पूरा के पूरा बना देते हैं तो अगर हम यह नंबर ऑफ वर्कर्स बढ तो जो लगने वाला टाइम है वो क्या होगा डिक्रीज होगा देखो यह इंक्रीज हो रहा है तो यह डिक्रीज हो रहा है और अगर हम नंबर ओफ वर्कर्स को डिक्रीज करेंगे तो जो लगने वाला टाइम है वो क्या होगा इंक्रीज होगा मतलब यह नंबर ओफ वर्कर्स यह किसमें है inverse variation में है तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं number of workers number of workers on a job and time taken by them to complete the job are in inverse variation ठीक है तो यह हो जाएगा इसका answer अब यहाँ पर अगला देखते हैं क्या दिया है आपर number of pipes of same size to fill a tank and the time taken by them to fill the tank अब समझेगा इसको क्या दिया है यहाँ पर number of pipes of same size ठीक है and यहाँ पर क्या है time taken by them to fill the tank तो बताईए यह inverse variation में है कि direct variation में है जैसे example के लिए अभी इसको ना हम example से समझेंगे तो हमको clearly समझ में आएगा जैसे देखो कोई एक tank है समझो कि यह क्या है यह tank है तो इसको भरने के लिए ना समझो कि मैं कितने pipes ले रही हूँ 5 pipes ले रही हूँ जब मैं 5 pipes ले रही हूँ तो यह जो tank है ना समझो कि यह 5 घंटे में fill हो जाता है पूरा के पूरा है जब मैं 5 pipes ले रही हूँ तो यह जो tank है यह 5 hours में क्या हो रहा है पूरा भर जा रहा है तो अगर मैं number of pipes को increase करूंगी तो जो time लग कर रहा है यह क्या होगा डिक्रीज होगा सिरो यह तो डीस करोंगी तो तॉ टाइम है keyword सब्रेशच सब्ख्राइब है तो अप देखो यह एक बढ़ाएंगे तो दूसरा क्या हो रहा है कम हो रहा है यह इसको कम करेंगे तो दूसरा क्या हो रहा है बढ़ रहा है मतलब यह किस में है inverse variation में है तो चलिए यहां पर अब लिखते हैं number of pipes और अबर अब्स, तो चलिए यहां लिखते हैं थाइ तो दो फेल अ तर अ तैंग और दाम Taken by them to fill the tank Are in inverse variation ठीक है? आप इसको समझतिंगा यहाँ पर क्या दिया है? इसे ना एकजामबल के तरो समझती हूँ जैसे समझो कि आपके पास कोई वैकल है ठीक है? आपको उसमें क्या करना है? पेट्रोल भरवान है तो आप सब्पोस करो कि आपको वन लिटर पेट्रोल कितने का मिल रहा है 60 रुपीज का मिल रहा है तो अगर आप पेट्रोल को बढ़ाओगे मतलब एक लिटर से आपने इसको दो लिटर कर दिया तो जो आपका कॉस्ट है वो भी तो बढ़ेगा 60 से ये 120 हो जाएगा वैसे ही अगर आप इसको 3 करोगे तो ये कितना हो जाएगा 180 हो जाएगा तो दीखिए यहाँ पर एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है अगर आप इसको कम करते जाओ मतलब अगर आप इसको 1 लिटर ना लेके बस 1 लिटर लो तो आपको कितना पैसा देना पड़ेगा उनली 30 upstairs आपको देना पड़ेगा मतलब अप एक बढ़ा रहा हो तो दूसरा भी बढ़ रहा है एक कम करोओगे तो दूसरा भी क्या होगा कम होगा मतलब ये किस variation में है direct variation में है तो यहाँ पर हम लिट देते हैं और वेहिकल एंड इट्स कॉस्ट आर नॉट इन इन्वर्स वेरियेशन मतलब यह इन्वर्स वेरियेशन में नहीं है ना तो यहां पर हमने लिख दिया कि यह वाला जो स्ट्रेटमेंट है यह inverse वेरियेशन में नहीं है यह किस वेरियेशन में है डेरेट वेरियेशन में है अभे अगे अगला देख लेते हैं क्या एँ यहां पर area of circle and its radius बहुत ही easy है यह देखो जैसे suppose करो यह है एक circle थीक है ये circle है तो इसका area कुछ भी होने तो मतलब इसका area कुछ है तो अगर मैं इसकी radius को बढ़ाओंगी समझो अभी इसका radius यहां तक है ठीक है अभी इसका radius यहां तक है तो अगर मैं इसकी radius को क्या करती हूँ बढ़ाती हूँ तो जो इसका area है वो भी तो बढ़ेगा न मैं radius बढ़ाते जाओंगी area बढ़ते जाएगा radius कम करूंगी समझो कि radius बस इतना ही है तो इसका area इतना होगा समझ में आया आपको मतलब अगर आप radius को बढ़ाओगे न तो जो area है वो भी बढ़ेगा या फिर अगर आप area को कम करोगे तो जो radius है न वो भी क्या हो जाएगा automatically कम हो जाएगा तो यह किस variation में है direct variation में है तो यहाँ पर हम लिख देंगे area of circle and its radius are not in inverse variation तो देखिये यहाँ पर हमने question number one complete कर लिया अब यहाँ पर देखिये question number second क्या दिया इसमें if 15 workers can build a wall in 48 hours how many workers will be required to do the same work in 30 hours तो सबसे पहले आपको यह identify करना होगा कि यह inverse variation में है कि direct variation में है तो बताइए किस variation में है यह inverse variation में है क्योंकि देखो अगर आप workers को बढ़ाओगे तो जो लगले नमाला time में वो क्या हो जाएगा कम remains या फिर अगर आप number of workers को कम करोगे तो जो time में वो बढ़じゃाएगा गया और अगर इसको कम करेंगे तो दूसरा क्या होगा बढ़ेगा मतलब यह किसमें है? inverse variation में है अब यहाँ पर हम consider करेंगे कि late number of workers B W आप कुछ भी ले सकते हो X, Y, M, N कुछ भी ले सकते हो ठीक है तो मैं यहाँ पर number of workers को ले रही हूँ W and number of hours B इसको मैं ले लेती हूँ H, ठीक है अब यह किसमें है? inverse variation में है तो हम यहाँ पर लिखते हैं W is inversely varies as H, ठीक है अब हम क्या करते हैं? यहाँ पर equal का sign लगाते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा K upon H हो जाएगा where K is constant अब H यहाँ पर आ जाएगा कितने हैं? 15 मतलब यहाँ पर W कितना है? 15 है फिर यहाँ पर क्या है? 48 hours मतलब H कितना है? 48 है तो अब हम क्या करेंगे? W और H के value को इसमें put करेंगे तो 15 into 48 is equal to K अभी दोनों को multiply करते हैं और फिर देखते हैं कि कितना answer आता है? तो 48 into 15 5 is a 40 5 4 is a 20 1 यहाँ पर 8 यहाँ पर 4 0 720 तो यहाँ पर हम लिख देते हैं K is equal to 720 यह क्या हो गया? constant of variation अब है हम क्या find करेंगे? equation of variation तो देखिए इस K के value के हम क्या करेंगे? इसमें put कर देंगे तो W H is equal to क्या हो जाएगा? 720 यह क्या हो गया? equation of variation अब उसके बाद आगे क्या बोल रहा है? देखिएगा कि how many workers will be required to do the same work in 30 hours तो आप देखो यहाँ पर H दिया है आपको W निकालना है मतलब number of workers आपको क्या करना है? find करना है तो यहाँ पर हम find कर लेते हैं आपको यहाँ पर H कितना दिया है? 30 दिया है आपको W क्या करना है? find करना है तो आपके पास equation of variation क्या है? W H is equal to 720 तो W into H कितना है? 30 is equal to 720 फिर यहाँ पर 30 उदर जाएगा तो divide में हो जाएगा 00 कट गया अभी 3 1s are 3 3 2s are 6 इसमें 7 बचेगा 3 4s are 12 मतलब यहाँ पर क्या आगया? 24 तो हम इसका last में answer लिख देंगे कि hence 24 workers will be required तो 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 आप देख सकते हो यहाँ पर हमने question number second complete कर लिया अब यहाँ पर देखिए question number third इसमें क्या दिया है? 120 bags of half liter milk can be filled by a machine within 3 minutes find the time to fill such 1,800 bags तो सबसे पहले आपको क्या करना है? यह identify करना है कि यह direct variation में है कि inverse variation में है तो देखो यहाँ पर क्या दिया है number of bags and number of minutes जैसे मैं आपको छोटा सा example ले करके बताती हूँ जैसे समझो कि आपके पास कितने bottles है समझो आपके पास five bottles है और एक bottle को भरने के लिए आपको उसमें ना पानी भरना है तो एक bottle को भरने के लिए आपको एक minute लग रहा है मतलब एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी क्या हो रहा है बढ़ रहा है वही अगर आपको बस उस बोटल को आदा ही बर रहा है तब आपको आदा ही मिनट लगेगा मतलब जब आप एक को घटा रहे तो दूसरा भी क्या हो रहा है घट रहा है तो यह किसमें है डारेक्ट वेरिय bags b x and number of minutes b y देखें यहां पर हमने क्या लिखा कि number of bags को हमने क्या consider किya x और number of minutes को हमने क्या consider किya y consider किya अब यह दुनों किस variation में है direct variation में है तो इसको हम कैसे लिखेंगे देखें x varies directly as y अब यहां पर equal का sign लगाते हैं तो क्या हो जाएगा k y where k is constant फिर अभी हम क्या करते हैं देखें कोस्चन अभी हम देखते हैं है यहां पर क्या दिया है कि 120 bags of half liter milk can be filled by a machine within 3 minutes तो देखो यहां पर x कितना है 120 है और y कितना है 3 है तो यहां पर हम लिखते हैं x is equal to 120 and y is equal to 3 अभी हम क्या करते हैं देखो x और y के value को इसमें put कर देते हैं तो x 120 is equal to k into y कितना है 3 3 को इधर ले लेंगे तो 120 upon 3 is equal to k तो 3 1s are 3 3 4s are 12 मतलब यहां पर k is equal to क्या आ गया 40 यह क्या हो गया constant of variation अभी हम क्या find करेंगे equation of variation तो देखें k के value को इसमें put कर देंगे जिससे equation of variation आ जाएगा तो यहां पर है x is equal to k कितना है 40 y यह क्या हो गया equation of variation अब उसके बाद आगे देखें यहां पर क्या दिया है कि find the time to fill such 1800 bags मतलब यहां पर ना x दिया है कितना दिया है 1800 आपको y का value यहां पर find out करना है तो इसको हम कैसे find करेंगे देखें equation of variation में x के value को put कर देंगे तो चलिए यहां पर side में करते हैं हमारे पास equation of variation क्या है x is equal to 40 y अभी x का value कितना है देखें यहां पर 1800 तो यहां पर हम लिखते हैं 1800 is equal to 40 y अब 40 को इदार ले लेंगे तो 1800 upon 40 is equal to y फिर 0 से 0 कट जाएगा यहां पर 4 बचेंगा 4,416 इसमें से कितना बचेंगा? 2 बचेंगा 4,5,20 it means y is equal to क्या आगया? 45 मतलब 1800 बैक्स को भरने में कितना मिनट का टाइम लगेगा? 45 मिनट्स ठीक है तो लास्ट में हम इसका अंसा लिख देंगे Thus, the time required to fill 1800 bags with milk Is 45 मिनट्स तो देखिए यहां पर हमने question number 3 complete कर लिया अब यहां पर देखिए question number 4 इसमें क्या दिया है? A car with speed 60 km per hour takes 8 hours to travel some distance What should be the increase in the speed if the same distance is to be covered in 7 and half hours तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? यहां पर identify करेंगे कि यह direct variation में है कि inverse variation में है तो देखिए यहां पर क्या दिया है? जैसे समझो कि यहां से यहां तक का distance है अब car की speed कितनी है? 60 km per hour This is the speed अब इसकी speed इतनी है तो यह क्या करता है? यह जो car है इतने distance को यह अगर इसकी speed 60 km per hour की होती है तो यह इसको 8 hours में क्या करता है? ट्रावल करता है तो अगर मैं speed को बढ़ाउंगी तो यह जो time लगए है, ये क्या होगा, कम होगा समझो मैंने इसको 60 to 70 कर दिया तो जो time है, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा समझ मैं आ रहा है अपको, देखो अगर मैं time बढ़ाँगी, तो time क्या होगा, कम होगा अगर मैं यह जो Speed है ना इसको अगर मैं कम करूंगी तो जो time है वो क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा मतलब एक बढ़ रहा है तो दुसरा कम हो रहा है इसको हम कम कर रहे तो यह बढ़ रहा है मतलब यह किस variation में है inverse variation है इतना हम समझ गया अब यह आगे देखते है चलिए अब यह हम इसको solve करते है तो यहाँ पर हम लिखेंगे let the speed of a car be x and the time required to travel the distance be y अब यह दोनों किस variation में है inverse variation में है तो हम यहाँ पर लिखते है x varies inversely as y अब हम यहाँ पर equal का sign लगा देते हैं तो k upon y हो जाएगा where k is constant अब यहाँ यहाँ पर आजाएगा तो x y is equal to क्या हो जाएगा k अब देखेगा यहाँ पर क्या है speed कितनी है 60 km per hour मतलब यहाँ पर x कितना दिया है 60 और y कितना है 8 hours मतलब 8 ठीक है तो अभी हम क्या करते है x और y के value को इसमें put करते है तो 60 into 8 is equal to क्या हो जाएगा k हो जाएगा अभी तोनों को multiply कर देते है तो कितना आएगा 80000 86048 आगया यहाँ पर 480 यह क्या हो गया constant of variation अभी हम क्या find करेंगे equation of variation तो देखें k के value को इसमें put कर देंगे यहाँ पर हो जाएगा x y is equal to 480 यह क्या हो गया equation of variation ठीक है इतना आपने कर लिया अभ आगे पढ़िएगा क्या दिया है यहाँ पर what should be the increase in the speed if the same distance is to be covered in 7 and a half hours मतलब देखो और distance क्या है जितना distance वो पहले cover कर रहा था उतने distance को वो इस बार भी travel करेगा लेकिन यहाँ पर देखो time कितना दिया है 7 and a half hours पहले उसको वो 8 गंटे में कर रहा था अब यहाँ पर time कितना बोल रहा है 7 and a half hours तो आपको बताना है increase in the speed मतलब कितना speed उसको बढ़ाना पड़ेगा तब वो उस distance को 7 and a half hours में travel कर पाएगा ठीके आपको यहाँ पर जो speed increase हो रहा है उसके बारे में आपको बताना है ठीके तो चलिए यहाँ पर हम solve करते हैं सबसे पहले तो हम क्या निकालते हैं कि 7 and a half hours में जो speed है न वो car की कितनी होगी यहाँ पर हम यह find करते हैं तो देखिए आपको x क्या करना है find करना है y कितना है 7 and a half तो 7 and a half का मतलब क्या 7.5 ठीक है अब हमारे पास equation of variation क्या है x y is equal to 480 आप देखिए y का value 7.5 है तो यहाँ पर x into 7.5 is equal to 480 फिर x is equal to 480 upon 7.5 अभी हम क्या करते हैं पॉइंट हटाते हैं तो जब भी हम पॉइंट हटाते हैं तो उपर एक 0 बढ़ जाता है मतलब पॉइंट के बाद जितना digit होगा ना उतना 0 हम उपर बढ़ा देंगे यहाँ पर हो गया 75 अब इसको हम किस से cancel कर सकते हैं तो इसको हम ना 5 से cancel करते हैं तो देखिए 5 बंजा 5 5 फाइजा 25 और यहाँ पर 5 नैंजा 45 इसमें से जरी बचेगा तो यहाँ पर 35 सीजा 36 और यहाँ पर 0 यहाँ पर 960 अपॉन 50 इसको हम फिट से 5 से cancel कर सकते हैं तो देखिए 5 फाइज रिजा 50 यहाँ पर 5 बंजा 5 इसमें से 4 बचेगा 5 नैंजा 45 5 तो जा 10 क्या आगया यहाँ पर 192 अपॉन 3 अभी हम इसको 3 से कट करते हैं इसमें कितना आएगा देखिए 3 1 सा 3 3 6 सा 18 इसमें से 1 बचेगा 3 4 सा 12 मतलब यहाँ पर क्या आगया 64 चलिए मैं आपको बताती हूँ पहले तो यहाँ पर 60 किलो मेटर पर आवर आगया यह अब आपसे इंक्रीज इन स्पेड बोला था मतलब इसमें पूझा था कि उसको कितनी स्पेड बढ़ानी पड़ेगी तो देखिए पहले कितना स्पेड था 60 किलो मेटर पर आवर अब भी कितना है 64 किलो मेटर पर आवर मतलब उसको 4 किलो मेटर पर आवर की पर आवर क्यों बोला क्योंकि देखिए 64 माइनस 60 करोगे तो कितना आएगा 4 किलो मेटर पर आवर समझ में आ गया आपको यहां पर आपको क्या निकालना था sehe in the speed मतलब जो speed है न उसेया आपको कितना बढ़ाना पड़ेगा तो पहले कितना था 60 था अब कितना हो गया 64 हो गया मतलब कितना बढ़ रहा है चार बढ़ रहा है न तो हमने यह आप पर चार लिख दिया ठीक है तो आप Money सकते हो यहाँ पर हमने question number 4 complete कर लिया तो यहाँ पर हमने practice को subscribe किजिएगा thank you